नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Dinesh Pathak. Career Mantra के इस एपिसोड में उस काले अध्याय की चर्चा जिसमें भारत ने बहुत कुछ खोया। तमिलनाडु के पूर्व कांग्रेस नेता, वर्ल्ड कन्फेडरेशन ऑफ तमिल के अध्यक्ष पाझा नेदुमारन के इस दावे के बाद कि लिट्टे प्रमुख प्रभाकरन जिंदा है और बहुत जल्दी दुनिया के सामने आएगा, सारा घटनाक्रम ताजा हो गया। नेदुमारन के दावे में कितनी सच्चाई है, जांच का विषय है। हालांकि श्रीलंका सेना ने स्पष्ट किया है कि 17 मई को प्रभाकरन मारा जा चुका है। 18 मई 2009 को श्रीलंका सरकार ने उसे मृत घोषित कर दिया था। मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह लिट्टे और श्रीलंका सरकार की आपसी लड़ाई में भारत अच्छे भाव से कूदा और पूर्व पीएम राजीव गांधी समेत क्या-क्या खो दिया। श्रीलंका में सिंहली और तमिलों का संघर्ष पुराना है। सिंहली बोलने वाले यहाँ के मूल निवासी हैं, तमिल हिंदू हैं। इनमें एक जो सदियों से यहाँ रह रहे हैं और दूसरे वो जिन्हें अंग्रेज दक्षिण भारत से ले गए थे। सिंहलियों का आरोप था कि तमिल उनके संसाधनों पर कब्जा कर रहे हैं। इसी को लेकर दोनों में तनाव पैदा हुआ। कई बार दंगे और गृह युद्ध की स्थिति बनी। साल 1948 में ब्रिटिश राज से आजाद हुआ श्रीलंका। वर्ष 1956 में सिंहली ओनली एक्ट लागू हुआ। इसके जरिए सिंहली को आधिकारिक भाषा का दर्जा मिला। तमिलों को अनदेखी होने लगी, उनमें असुरक्षा का भाव पैदा हुआ। Liberation Tigers of Tamil Eelam यानी लिट्टे का गठन तभी हुआ। लिट्टे तमिलों के लिए अलग देश की मांग करने लगे। 23 जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को लिट्टे ने 13 सैनिकों को मार दिया। अगले ही दिन श्रीलंका में 3000 तमिल मारे गए। विरोध स्वरूप मई 1985 में लिट्टे ने बोधि वृक्ष मंदिर पर हमला कर दिया। 150 लोग मारे गए। 1986 तक श्रीलंका सरकार और लिट्टे समर्थक एक दूसरे से भिड़ गए। जनवरी उन्नीस सौ सतासी में राष्ट्रपति जे आर जयवर्धने ने लिट्टे के गढ़ जाफना में मिलिट्री शासन लागू कर दिया। श्रीलंकाई सेना लिट्टे को खत्म करने के लिए हवाई हमले शुरू कर दिए, जिसकी चपेट में जाफना के बेगुनाह तमिल नागरिक भी आए। तब उन्नीस सौ सतासी में भारत सरकार ने श्रीलंका से तमिलों के खिलाफ हिंसा रोकने की अपील के साथ-साथ चेतावनी भी दी। सिंहली मूल के जयवर्धने ने पर इसका कोई असर नहीं हुआ। भारत ने 2 जून उन्नीस सौ सतासी को जाफना के तमिलों के लिए समुद्र के रास्ते सहायता भेजी, लेकिन श्रीलंका की नेवी ने इसे रोक दिया। इसके बाद इंडियन एयरफोर्स ने 4 जून उन्नीस सौ सतासी को ऑपरेशन पूमलाई चलाया। इसके तहत 5 जहाजों ने 25 टन की राहत सामग्री के साथ उड़ान भरी। इन विमानों को मिराज लड़ाकू विमान कवर कर रहे थे। भारत ने कह दिया था कि उसके विमानों पर हमला युद्ध का ऐलान माना जाएगा। भारत के इस एक्शन से जयवर्धने दबाव में आ गए और लिट्टे से समझौता करने को तैयार हो गए। जुलाई उन्नीस सौ सतासी में श्रीलंका सरकार और लिट्टे के बीच शांति की बात शुरू हो गई। भारत सरकार मध्यस्थ की भूमिका में थी। भारत का उद्देश्य श्रीलंकाई तमिलों को सुरक्षा के साथ साथ ऑटोनॉमी दिलाना था, पर लिट्टे प्रमुख प्रभाकरन पूर्ण आजादी चाहता था। उसे दिल्ली बुलाया गया। प्रधानमंत्री राजीव गांधी उससे मिले। उसने शर्त रखी कि शांति स्थापित होने के बाद उसे श्रीलंका सरकार में अहम भूमिका दी जाए। 29 जुलाई उन्नीस सौ सतासी को कोलंबो में तीनों पक्षों ने शांति समझौते पर दस्तखत किए। श्रीलंकाई सेना की वापसी के बाद और जाफना में चुनाव होने तक शांति बहाल की जिम्मेदारी भारत की जिम्मे आई।
इंडियन पीस कीपिंग फोर्स का गठन करके वहां भेजा गया। भारतीय सेना की चार डिवीजन यानी लगभग अस्सी हजार सैनिकों का दस्ता श्रीलंका पहुंच गया। इनका मुख्य काम तमिल गुटों को सरेंडर कराना था। जैसे ही भारतीय सेना ने अपने कैंप स्थापित किए, प्रभाकरन ने शांति समझौता मानने से इनकार कर दिया। वो भारतीय सेना को निशाना बनाने लगे। इसके बाद भारतीय सेना लिट्टे के हेडक्वार्टर पर कब्जे की कोशिश की, जो नाकाम रही। बड़ी संख्या में हमारे जवान शहीद हो गए। साल उन्नीस सौ नवासी में देश में बीपी सिंह की सरकार बनी। 1990 में 32 महीने बाद भारतीय सेना ने इस कार्रवाई को स्थगित कर लिया और अपने सैनिकों को वापस बुला लिया। इसके बाद लिट्टे और श्रीलंका सरकार के बीच जंग चलती रही। अंततः 18 मई 2009 को श्रीलंका की सेना ने प्रभाकरन को मारकर लिट्टे को खत्म करने का दावा किया। 15 दिसंबर 1999 को तब के रक्षा मंत्री जॉर्ज फर्नांडिस ने राज्यसभा में बताया कि श्रीलंका में भारतीय सेना के ग्यारह सौ पैंसठ जवान शहीद हुए और 3000 से ज्यादा घायल हुए। इस दौरान सरकार को कुल 978 करोड़ रुपए खर्च करने पड़े। इस मिशन के दौरान दस ग्यारह हजार लिट्टे लड़ाके भी मारे गए। इस मिशन के चलते ही उन्नीस सौ इक्यानवे में लिट्टे ने आत्मघाती हमले में राजीव गांधी की हत्या भी कर दी। इस एपिसोड में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। नमस्कार।